नमस्कार दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ देसी चने की ऐसी सब्जी की रेसिपी जिसे आप देखकर चौंक जाएंगे और आश्चर्य में पड़ जाएंगे कि ये सब्जी ऐसे कैसे बन सकती है। इतनी अच्छी होती है कि आप इसको मेहमानों के आगे भी परस सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगती है, इसके आगे पनीर भी फीका लगता है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरी आपको रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और इतनी सॉफ्ट बनती है कि इसे कट करके भी बता सकती हूँ। एक बार आप इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चे भी इसे पनीर की सब्ज़ी समझकर बहुत चाव से खाएंगे। तो चलिए देर ना करते हुए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने देसी वाले चने लिए हैं। एक कटोरी चने लिए हैं जिसे मैंने रात भर भिगो दिया था। आप इसे पाँच से छः घंटे कम से कम भिगोइए, जिससे ये ऐसे एकदम अच्छे से भीग जाएंगे और सॉफ्ट हो जाएंगे। इसी तरीके के चने हमें चाहिए हैं। एक हम ग्राइंडर जार लेंगे, इसमें ये चने अपने ट्रांसफ़र कर देंगे। दो से तीन इसमें हरी मिर्च डालेंगे। इसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है, इसलिए इसको ज़रूर डालें। दो मैंने लहसुन की कड़ी कली डाली है जो काफ़ी बड़ी हैं। आप अगर छोटी हैं तो पाँच से छः भी डाल सकते हैं। हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे, हाफ टी स्पून नमक डालेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और इसमें लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे थोड़ा सा। और इसमें हम आधा कप करीब पानी डालकर इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। अगर ज़रूरत हो तो इसमें थोड़ा बहुत पानी आप और डाल लीजिए, लेकिन हमें बैटर हमारा इस तरीके का चाहिए है, थोड़ा गाढ़ा सा। इसको हमने देखिए अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब एक हम प्लेट लेंगे। प्लेट हम ज़्यादा बड़ी ना लेंगे, जितनी हमारी कढ़ाई में आसानी से आ जाए या तपेली में आ जाए, इतनी बड़ी प्लेट लेंगे। उसको हम ऑयल डालकर ग्रीस कर लेंगे और इसमें जो हमने बैटर बनाया था वो पूरा ट्रांसफ़र कर देंगे। देखिए हमने इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है अपना बैटर और इसमें देखिए हमने दो चम्मच करीब रहने दिया है। इसी तरीके से हमें छोड़ना है, जिसे हम बताएंगे आगे हमें इसका क्या करना है। बाकी जो हमने प्लेट में ट्रांसफ़र करा है इसको हम चम्मच की सहायता से अच्छे से एक साथ फैला देंगे और इसे हम चिकना कर देंगे। ये देखिए इसको हमने चम्मच से एक साथ चिकना कर दिया। अब इसे हम एक साइड रख देते हैं। अब देखिए जो ग्राइंडर जार में हमने जो पेस्ट अपना छोड़ा था इसमें एक लहसुन की कली डालेंगे। आप इसमें ज़्यादा भी डाल सकते हैं। एक हमने प्याज रफली चॉप करके डाली है, दो तीन हरी मिर्चें और थोड़ा सा एक इंच अदरक का टुकड़ा है वो भी इसमें डाल देंगे और पाँच से छः इसमें काजू डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप काजू डालेंगे तो इससे टेस्ट हमारा और अच्छा आएगा, ग्रेवी काफ़ी अच्छी स्मूथ बनकर तैयार होगी। देखिए इसको हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए बिल्कुल बारीक हमें पीस कर इसे तैयार करना है। अब एक कढ़ाई में हम दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ऑयल हमारा जब गर्म हो जाएगा तब इसमें हम थोड़ी सी हींग डाल देंगे, जीरा, दालचीनी, तेज़पत्ता और इलायची।
इन सभी को गरम तेल में डालना है, जिसकी मैं वीडियो नहीं बना पाई हूँ। और इसमें हम जो हमने पेस्ट बनाकर तैयार करा था प्याज वगैरह का, वो भी इसमें फिर डाल देंगे जब वो थोड़ा भुन जाएगा। इस तरीके से देखिए, इसको हमें भूनते हुए अब अपने मसाले को दो मिनट हो गए हैं। जो हमारा मसाला है वो एक साथ इकट्ठा होने लगा है। दो से तीन मिनट ही इसे हम भूनेंगे। अब इसमें हम कुछ सूखे मसाले डालेंगे। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। इसको हम इसमें मिक्स करेंगे और इसे हम चलाते हुए कुछ देर के लिए और भूनेंगे। ये देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे काफ़ी देर तक भून भी लिया है। मसाला हमारा देखिए और अच्छा सा दिखाई दे रहा है। अब इस समय पर हम ग्राइंडर जार में पानी डालेंगे और उसका पानी ही इसमें हम डाल देंगे, जिससे हमारी कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं जाएगी। देखिए, इसको हमने अच्छे से आधा कप करीब पानी और डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें उबाल भी आ गया है। अब जो कटोरी है हम लेंगे एक और एक कटोरी लेकर इसके बीचों बीच हम रख देंगे और इसको हम पानी से भर देंगे। इसको हमने देखिए पानी से भर भी दिया है। अब जो हमने चने पीसे थे, जो प्लेट में डाले थे, वो प्लेट हम इस कढ़ाई में कटोरी के ऊपर रख देंगे और रख कर इसको हम कुछ देर के लिए ढाँक देंगे। कम से कम इसे हमें 10 से 15 मिनट तक ढाँक कर रखना है। ऐसा करने से एक तो हमारे दो काम एक साथ हो जाएंगे, नीचे हमारा मसाला भुन जाएगा और ऊपर हमारा ये जो है वो भाप से पक जाएगा। अगर आप चाहें तो इसको अलग-अलग सेपरेट भी कर सकते हैं। अब देखिए इसे हम खोलेंगे और एक सीख से चेक करेंगे। देखिए सीख हमारी बिल्कुल साफ निकल रही है, इसका मतलब है ये हमारा बन गया है। और पानी की कटोरी को भी हम उठा लेते हैं और उसको भी उठा लेंगे। और देखिए मसाला भी हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसको आप देख सकते हैं कितना अच्छा मसाला बनकर तैयार हुआ है। अगर लगता है बीच में कि हमारा मसाला जल रहा है तो आप प्लेट ढक्कन को खोलकर थोड़ा सा पानी साइड से और डाल दीजिए। अब देखिए मसाले में हम एक से दो चम्मच दही डालेंगे। दही डालने से इसका टेस्ट और फ्लेवर दोनों ही बढ़ जाते हैं, क्योंकि हमने इसमें कोई खटाई का इस्तेमाल नहीं करा है। देखिए अब हमारी प्लेट भी ठंडी हो गई है। इसको हम चाकू की सहायता से इसके मन चाहे शेप में छोटे बड़े जैसे आप करना चाहें शेप में कट कर सकते हैं। मैंने इसको स्क्वायर शेप में कट करा है। ये काफ़ी अच्छा सॉफ्ट बनकर और नरम बनकर तैयार हुआ है। इसे कट निकाल कर भी दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट है और कितना देखने में अच्छा है। और ये देखिए कितनी आसानी से हमारे सभी पीस निकल रहे हैं। हमें इसे निकालने में कोई दिक्कत नहीं हो रही क्योंकि हमारा अच्छे से बन गया है। इसे तोड़ कर भी दिखाती हूँ, देखिए कितना सॉफ्ट पनीर की तरह बनकर तैयार हुआ है। ग्रेवी हमारी बनकर तैयार है। थोड़ी सी इसमें हम कसूरी मेथी डाल देंगे जिससे इसका टेस्ट और अधिक बढ़ जाता है और इसलिए इसको डालना बहुत ज़रूरी है।
आप इसको इसमें अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अपने हिसाब से इसमें आप पानी डाल देंगे। पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसी आपको ग्रेवी रखनी है। वैसे इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा ही लगता है क्योंकि हमने इसमें चने का इस्तेमाल करा है। इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और नमक भी इसमें मिक्स कर देंगे। जब चने की किसी सब्ज़ी बनाते हैं तो वो पानी सोख करती है। देखिए, हमने इसे ढक दिया था जिससे इसमें जल्दी उबाल आ गया है और हमारी ग्रेवी बनकर तैयार हो गई है। अब जो हमारे सारे पीस हैं वो इसमें हम एक एक करते हुए डाल देंगे। हाँ, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे लाइक और अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मैं आपको इसी तरीके की अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो अपलोड करती रहूँगी। आप इस तरीके से इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइए। मैंने इसे बंद कर दी है और बहुत अच्छी बनकर तैयार है। देखिए, आपको दिखाई दे रही है। इसके ऊपर हम थोड़ी सी क्रीम से इसको गार्निश कर देंगे, जिससे ये देखने में और भी खूबसूरत लगेगी। ये देखिए, आप इसको मेहमानों के सामने भी अगर परोसेंगे तो आपकी तारीफ़ें ज़रूर करेगा और इतनी अच्छी बनकर तैयार हुई है कि उसको पता भी नहीं पड़ेगा कि आपने ये सब्ज़ी किस चीज़ से बनाकर तैयार करी है। आप एक बार इस सब्ज़ी को ज़रूर ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। ये मेरे कहने से बहुत अच्छी बनकर तैयार होती है। आप एक बार बनाएँगे तो इसको बार बार बनाकर खाना चाहेंगे। मैं इसे कट करके भी बता सकती हूँ। देखिए कितनी आसानी से सॉफ्ट कट हो रही है, बिल्कुल पनीर की तरह। और इसका टेक्सचर देखिए, अंदर से कितना अच्छा पनीर जैसा दिखाई दे रहा है, जैसे हमने ये मसाले पनीर की सब्ज़ी बनाकर तैयार करी है। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी नए वीडियो के साथ। Bye bye, take care, thanks for watching.